आज एकादशी व्रत में मैं आप सभी को सुनाऊंगी gyaras mata ki vrat katha। प्रेम से बोलिए ग्यारस मैया की जय हो। कथा। किसी गांव में एक गरीब डोमिन अपने दो बच्चों के साथ रहा करती थी। डोमिन बहुत ही गरीब थी। जैसे तैसे करके अपने बच्चों का और अपना पेट पालने के लिए भोजन इकट्ठा कर पाती थी। वह डोमिन हर रोज सुबह सुबह बांस की छोटी छोटी टोकरी बनाकर उसे बाजार में लेकर बेचकर आती थी। कभी उसका टोकरी बिकता तो कभी नहीं बिकता, क्योंकि वह डोम थी ना, इसीलिए बहुत कम ही लोग उससे टोकरी खरीदते थे। एक दिन की बात है, सुबह का समय था। डोमिन अपने दोनों बच्चों को घर में रखकर और बच्चों को समझाकर स्नान करके अपनी बांस की टोकरी लेकर रास्ते से जा रही थी उसे बाजार में बेचने। तभी उसे रास्ते के कुछ दूर में ढेर सारी महिला भजन गाते हुए दिखाई पड़ी। डोमिन ने मन में सोचा कि मैं बाजार बाद में जाऊंगी, पहले देखती हूँ कि वहाँ पर ढेर सारी महिला बैठकर कैसा भजन गा रही है, किनका पूजा कर रही है, पहले जाकर देख लेती हूँ। डोमिन उन महिलाओं के पास जाती है, लेकिन थोड़ा दूर ही रहती है, क्योंकि वह तो डोमिन रहती है ना, इसलिए रास्ते के उस पार बैठकर वह चुपचाप हाथ जोड़कर उनका पूजा पाठ देखते रहती है। डोमिन अपने बांस की टोकरी को पास में रखकर पूजा पाठ देखती है कि वो लोग कैसे पूजा कर रहे हैं और साथ में gyaras mata ki katha भी सुनती है। डोमिन को gyaras mata का व्रत बहुत अच्छा लगा। उनकी कथा सुनते ही उसके मन में भी इच्छा प्रकट हुई कि काश मैं भी gyaras mata का व्रत कर सकती, लेकिन मैं तो बहुत गरीब हूँ, मेरे पास पैसे कहाँ, मेरी टोकरी तो कभी बिकती है कभी नहीं बिकती, और वैसे भी मेरी टोकरी तो लोग एक से दो ही खरीदते हैं, सारी टोकरी तो कभी बिकी ही नहीं। काश काश gyaras mata का चमत्कार हो जाए और मेरी बांस की सारी टोकरी बिक जाए तो मैं भी gyaras mata का व्रत बड़े धूमधाम से करूं। डोमिन इतना सोच ही रही थी कि तभी gyaras mata का व्रत पूर्ण हुआ। सभी महिला प्रसाद बांटने लगी। तभी सारी महिला में से एक महिला का नज़र डोमिन पे पड़ा तो उस महिला ने डोमिन को भी थोड़ा सा प्रसाद दे दिया।
डोमिन ने थोड़ा सा प्रसाद ग्यारस माता का नाम लेकर खाया और थोड़ा प्रसाद अपने बच्चों के लिए बचा लिया। अब डोमिन ने सोचा, चलो बहुत लेट हो चुकी है, अब मैं अपने घर को जाती हूँ, कल बांस की टोकरी बेच आऊँगी और मेरे बच्चों के खाने का व्यवस्था तो हो गया, माता का प्रसाद तो है, मेरे बच्चे खा लेंगे। जैसे ही डोमिन अपनी टोकरी लेकर अपने घर की तरफ चलने लगती है, तभी जितने महिला ने ग्यारस माता का व्रत किया था, सभी महिला ने उस डोमिन को पुकारा, ओ बहन सुनती हो, ये बांस की टोकरी कितने रुपया करके दिया है तुमने? हमें भी दो बांस की टोकरी हमें भी चाहिए। इतना कहकर सारे महिला मिलकर डोमिन की सारी टोकरी खरीद ली। अब तो डोमिन मन ही मन में बहुत खुश हुई। उसने ग्यारस माता का चमत्कार देख लिया था। अब डोमिन से रहा नहीं गया। डोमिन ने सारी बहनों से कहा, बहन ओ बहन, मैं भी ग्यारस माता का व्रत करना चाहती हूँ, क्या तुम लोग मुझे ग्यारस माता की व्रत विधि बता दोगी? सिर्फ एक बार, सिर्फ एक बार आप सभी बहन हमारे घर आकर मुझे ग्यारस माता की व्रत विधि बता दीजिएगा और ग्यारस माता की कथा भी सुना दीजिएगा। उसके बाद से मैं खुद ही ग्यारस माता की व्रत करने लगूंगी। बस एक बार हमारे घर में आकर आप लोग मुझे दिखा दीजिएगा। तभी सारी बहनों ने मिलकर कहा, ठीक है, हम अगली ग्यारस के दिन तुम्हारे घर पर ही ग्यारस माता का व्रत करेंगे, ठीक है। अब तो डोमिन बहुत खुशी मन से सारे पैसे को लेकर अपने घर को गई और अपने बच्चे को ग्यारस माता का प्रसाद खिलाया। अब दिन इसी तरह निकलते गए। अब अगली ग्यारस आई तो डोमिन अपने घर की साफ सफाई बहुत अच्छे से करती है और ग्यारस माता की पूजन सामग्री, फल सारे को इकट्ठा करके रख लेती है, जैसे बहनों ने बताया था। अब अगला ग्यारस आया तो बहनों में से एक बहना थी जिसे सभी गुरु बहना कहते थे। गुरु बहना सभी बहनों के घर जा जाकर बोली, बहन चलो आज ग्यारस माता का व्रत है, आज डोमिन के घर में हम लोग व्रत करेंगे और डोमिन को भी विधि बतला देंगे, चलो चलो जल्दी चलो। तो सारी बहनों ने कहा, छी, हम उस डोमिन के घर जाएंगे, उस डोमिन के घर में ग्यारस माता का व्रत करेंगे और उससे पूजन विधि बताएंगे। कतई नहीं, आप ही जाइए उसके घर, हम तो नहीं जाने वाले। अब तो बहनों की बात सुनकर गुरु बहना को थोड़ा दुख लगा। उसने सोचा, जब ये बहनें नहीं जा रहे हैं तो मैं अकेले जाकर क्या कर लूँगी।
ये सोचकर गुरु बहिना भी डोमिन के घर में नहीं जाती है। ये सब कांड को ग्यारस माता देख रही थी। उधर डोमिन अपने आंखों में आंसू भरे गुरु बहनों का इंतजार कर रही थी और मन ही मन में सोच रही थी, शायद मैं डोम हूँ, मैं छोटी जात की हूँ, मैं बहुत गरीब हूँ, इसीलिए गुरु बहना मेरे घर में नहीं आई, शायद वो लोग हमसे घृणा करते हैं। ऐसे ही मन में कुछ कुछ विचार करते हुए डोमिन रोए जा रही है। डोमिन की सच्ची भक्ति को देखकर ग्यारस माता एक बूढ़ी माई के रूप धर के आती है और डोमिन से कहती है, ए बहन, ए बहन, क्या हुआ बहन, तुम क्यों रो रही हो? क्या हुआ है तुझे, बताओ मुझे। बूढ़ी माई की बातें सुन डोमिन ने कहा, क्या बताओ माँ आपको, मुझे ग्यारस माता का व्रत नहीं मालूम, मुझे ग्यारस माता का व्रत करना है, क्योंकि उनकी ही कृपा से आज मैं जो भी हूँ, आज मैं जो ग्यारस माता की व्रत की सामग्री लाई हूँ, आज उन्हीं की कृपा से ये सब हो पाया है। बूढ़ी माई, मैं बांस की टोकरी बेचती हूँ, मेरा टोकरी कभी लोग नहीं खरीदते, मुश्किल से ही अनजान लोग ही एक दो बांस की टोकरी खरीद लेते हैं, जिससे दो रुपया मिलता है। उसी पैसे से मैं कुछ अनाज लाकर अपने बच्चे को खिलाती हूँ। आज ग्यारस माता का आशीर्वाद है कि मेरे पास दस रुपये आए थे, उसी पैसे से हमने ग्यारस माता की पूजन सामग्री और कुछ फल को खरीदा है। लेकिन मैं डोम हूँ, छोटी जात की हूँ, इसलिए गुरु बहनों ने मुझसे कहा था कि आज हमारे घर पर आकर ग्यारस माता का व्रत पूजन विधि सभी मुझे बताएगी, लेकिन छोटी डोम जात की होना इसलिए कोई भी नहीं आया। बस यही सोचकर मैं उदास हूँ, रोए जा रही हूँ कि कैसे मैं ग्यारस माता का पूजन करूँ, कैसे उनका भजन करूँ, कैसे उनका कथा कहूँ, मुझे तो कुछ आता ही नहीं। डोमिन की बातें सुन बूढ़ी माई हंसने लगी और कहने लगी, बहन इतनी सी बात, चलो मैं तुम्हें ग्यारस माता की व्रत विधि को बतलाती हूँ और कथा भी मैं तुम्हें सुनाऊंगी, और हर ग्यारस के दिन तुम ऐसे ही करना, उनकी कृपा से तुम्हारी दुख तकलीफ सभी समाप्त हो जाएंगे। भेष रूपी ग्यारस माता ने बूढ़ी माई का रूप में डोमिन के घर में ग्यारस माता का व्रत पूजन विधि सभी बताया और कथा भी सुनाया। डोमिन ने श्रद्धा भक्ति के साथ पूजन भी किया और कथा भी सुनी। डोमिन के श्रद्धा भक्ति से ग्यारस माता बहुत प्रसन्न हुई।
और डोमिन से कहा कि बहन, तुम इसी तरह से हर ग्यारस के दिन ग्यारस माता का पूजन करना, इससे तुम्हारे सारे कष्ट समाप्त हो जाएंगे और घर में अन्न धन के भंडार भर जाएंगे। अब डोमिन हर ग्यारस को ग्यारस माता के बताई हुई विधि से ग्यारस माता का व्रत करने लगी, जिससे उसके घर की सारी दुख तकलीफ समाप्त हो गई। और उधर सारी गुरु बहनों ने, जिन्होंने कहा था कि डोमिन के घर में आकर ग्यारस माता का पूजन विधि और कथा सभी कुछ बता देगी, जिन्होंने आया नहीं उस पर ग्यारस माता का कोप हुआ। उन गुरु बहनों के घर के सारे अन्न सारे धन जलकर नष्ट हो गए। सभी गुरु बहिना बहुत परेशान हो गई थी। तभी ग्यारस माता बूढ़ी माई की रूप धारण करके गुरु बहनों के घर जाती है और कहती है, बहन कुछ दे दो मुझे, मुझे बहुत जोर से भूख लगी है, मुझे थोड़ा भोजन करा दो। तभी गुरु बहिना आकर बूढ़ी माई से कहती है, माँ, ओ माँ, मैं आपको क्या दूँ? मेरे घर के सारे अन्न और सारे धन पता नहीं क्यों जलकर नष्ट हो गया माँ। पता नहीं हमसे कौन सा ऐसा भूल हुआ जिसके कारण हमें यह दिन देखना पड़ रहा है। तभी बूढ़ी माई ने कहा, बहन तुम याद करो, तुमने किसी को कहा था ग्यारस माता की व्रत विधि बतलाने के बारे में, और क्या तुम लोगों ने बतलाया था? तब गुरु बहिना ने कहा, ना माँ ना, हमने नहीं बताया था। तब बूढ़ी माई कहने लगी, ये सब तो ग्यारस माता का कोप हुआ है तुम पर। अब तो सारी गुरु बहिना मिलकर बूढ़ी माई की पैर पकड़कर जोर जोर से रोने लगी और कहने लगी, बूढ़ी माई हमसे गलती हो गई है, हम अब क्या करें ताकि ग्यारस माता का कोप हमसे हट जाए, ग्यारस माता हम पर प्रसन्न हो जाए। कुछ उपाय तो आप बताइए माँ, कुछ उपाय बताइए। तभी बूढ़ी माई कहने लगी, तुम सभी गुरु बहिना जाकर उस डोमिन से माफ़ी मांगो। अगर डोमिन ने तुम्हें माफ़ कर दिया तो समझो ग्यारस माता भी तुम्हें माफ़ कर दिया। सारी गुरु बहिना दौड़ी दौड़ी डोमिन के घर गई और डोमिन से सभी गुरु बहिना पैर पकड़कर माफ़ी मांगने लगी। डोमिन ने सारी गुरु बहिना को माफ़ कर दिया और डोमिन ने हाथ जोड़कर ग्यारस माता से प्रार्थना किया, हे माता, इन गुरु बहिना का सारे तकलीफ को आप दूर कर दीजिए। ग्यारस माता की कृपा से सारे गुरु बहिना का भी दुख तकलीफ दूर हो गया।
और ग्यारस माता के व्रत के प्रभाव से डोमिन के घर महल में बदल गया और उसके घर में अन्न धन के भंडार भर गए। अब तो डोमिन हर ग्यारस को gyaras mata का व्रत विधि पूर्वक करने लगी और मोहल्ले भर में प्रसाद बांटने लगी। तो प्रेम से बोलिए gyaras mata की जय हो। कथा अच्छी लगे तो दूसरों को शेयर करना ना भूले। धन्यवाद।